हिमाचल विधानसभा बजट पर वोटिंग से पहले हंगामा, स्पीकर ने जयराम ठाकुर समेत चौदह विधायकों को सस्पेंड किया। हिमाचल विधानसभा में बुलाए गए मार्शल, वेल में धरने पर बैठे बीजेपी विधायक। निष्कासन के बावजूद सदन में डटे बीजेपी विधायकों को मार्शल ने जबरन हटाने की कोशिश की, जयराम ठाकुर के साथ हुई धक्का मुक्की। विधानसभा में हंगामे के दौरान कुछ बीजेपी विधायकों की तबीयत बिगड़ी, विधायक विपिन परमार ने डॉक्टर बुलाने को कहा। पंचकूला से शिमला पहुंचे Congress के छह बागी विधायक, विधानसभा पहुंचने पर बड़ी सियासी सरगर्मी। हिमाचल में सुक्खू सरकार को बड़ा झटका, सुक्खू सरकार के मंत्री और वीरभद्र सिंह के बेटे विक्रमादित्य सिंह ने मंत्री पद से दिया इस्तीफा। सुक्खू सरकार के मंत्री विक्रमादित्य सिंह ने की प्रेस कॉन्फ्रेंस में सुक्खू पर लगाए गंभीर आरोप, कहा यह सच है नौजवानों से किए वादे पूरे नहीं किए गए। मंत्री विक्रमादित्य सिंह ने विधायकों की मांगों की अनदेखी का लगाया आरोप, कहा पिछले एक साल मैंने कुछ नहीं कहा लेकिन मुझे नजरअंदाज करने की कोशिश की गई।
मगर जिस तरीके की व्यवस्था पिछले एक साल के अंदर सरकार के अंदर रही है, उसमें जो घटनाक्रम हुए हैं, जो विधायकों के साथ कहीं ना कहीं अनदेखी हुई है, कहीं ना कहीं जो विधायकों की आवाज को दबाने की कोशिश की गई है।
विक्रमादित्य सिंह ने कहा मैं किसी दबाव में आने वाला नहीं, पिछले दो दिनों के घटनाक्रम पर मैंने पार्टी हाईकमान और प्रियंका गांधी को दी है जानकारी, मुझे पद और सत्ता से कोई लेना देना नहीं। हिमाचल प्रदेश में बदले राजनीतिक हालातों के बीच पूर्व सी एम जयराम ठाकुर के नेतृत्व में बीजेपी डेलीगेशन की राज्यपाल से मुलाकात, बजट पेश होने से पहले डिवीजन वोटिंग की मांग। बीजेपी के Harsh Mahajan के राज्यसभा चुनाव जीतने पर बोले जयराम ठाकुर, कहा क्रॉस वोटिंग करके Congress विधायकों ने सुनी अपने अंतरात्मा की आवाज, सरकार को बने रहने का हक नहीं।
राज्य।
हिमाचल में Congress के बागी विधायकों को दिया गया नोटिस, एक बजे तक देना होगा जवाब। Harsh Mahajan ने किया बड़ा दावा, कहा बीजेपी जल्द हिमाचल प्रदेश बनाएगी सरकार, Congress के कई विधायक उनके संपर्क में। तमिलनाडु दौरे पर प्रधानमंत्री मोदी, राज्य को दी सत्रह हजार तीन सौ करोड़ रुपए की सौगात। प्रधानमंत्री मोदी भारत के पहले स्वदेशी green hydrogen fuel cell inland waterway vessels को किया लॉन्च, कोची शिपयार्ड में किया गया जहाज का निर्माण।
प्रधानमंत्री ने एक हजार चार सौ सतहत्तर करोड़ की रेल योजनाओं का दिया तोहफा, चार हजार पांच सौ छियासी करोड़ रुपए की चार सड़क परियोजनाओं की भी दी सौगात। पीएम नरेंद्र मोदी ने विकसित भारत के अपने संकल्प के साथ तमिलनाडु को जोड़ा, कहा विकास का नया अध्याय लिख रहा है तमिलनाडु। पीएम मोदी ने तिरुनेलवेली में की जनसभा, कहा बच्चे, बुजुर्ग, युवा, महिलाएं, गरीब, मध्यम वर्ग और तमिलनाडु का हर वर्ग पूरी तरह से बीजेपी के साथ। जमीन के बदले नौकरी मामले में लालू परिवार को बड़ी राहत, राबड़ी देवी, मीसा भारती और हेमा यादव को मिली नियमित जमानत। दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट ने सुनाया फैसला, राबड़ी के साथ मीसा भारती और हेमा यादव भी कोर्ट में रही मौजूद। बिहार विधानसभा में विधायकों को दी अपराध नियंत्रण विधेयक दो हज़ार चौबीस की कॉपी, कल कानून के प्रारूप को दी गई थी मंजूरी। बिहार में माफियाओं पर सख्त एक्शन के लिए बनाया गया नया कानून, इसी सत्र में सरकार विधेयक को करेगी पास। Samajwadi Party में शामिल हुए बीएसपी नेता गुड्डू जमाली, अखिलेश यादव की मौजूदगी में ली सदस्यता। देश में हिजाब पर जंग जारी, अब Samajwadi Party के सांसद एस टी हासन ने उठाया मुद्दा, कहा मुसलमानों को किया जा रहा है टारगेट। एस पी सांसद एस टी हासन ने कहा हम चाहते ना हिजाब जबरन पहनाया जाए ना जबरन उतरवाया जाए।
मुसलमानों के यहाँ हिजाब पहना जाता है और हम ये इस बात को कहना चाहते हैं कि ना तो हिजाब जबरदस्ती पहनाया जाए और ना जबरदस्ती उतरवाया जाए।
दिल्ली में केजरीवाल सरकार और उपराज्यपाल के बीच एक बार फिर तकरार के आसार। सूत्रों के मुताबिक उपराज्यपाल ने रोकी दिल्ली सरकार की सोलर पॉलिसी। सी एम केजरीवाल ने कुछ दिन पहले ही किया था ऐलान, सोलर पॉलिसी से दिल्ली के बिजली के बिल होने थे जीरो। भारतीय नौसेना को मिली बड़ी सफलता, अब तक का सबसे बड़ा ड्रग्स कंसाइनमेंट भारत की समुद्री सीमा में पकड़ा गया। भारतीय नौसेना, एन एस बी, एन सी बी और गुजरात ए टी एस के जॉइंट ऑपरेशन से मिली सफलता, भारतीय समुद्री सीमा में इकतीस सौ किलोग्राम ड्रग्स पकड़ा गया। करोड़ों रुपयों के ड्रग्स के साथ पांच पाकिस्तानी क्रू मेंबर भी गिरफ्तार, आरोपियों को पोरबंदर से ले जा रही है जांच। पकड़े गए ड्रग्स के जखीरे पर लिखा है प्रोड्यूस ऑफ पाकिस्तान, ड्रग्स की इंटरनेशनल मार्केट वैल्यू दो हजार करोड़ रुपए से ज्यादा। नेपाल की सशस्त्र पुलिस बल ने पच्चीस सौ मीटर की ऊंचाई पर किया मॉक ड्रिल, रेस्क्यू ऑपरेशन का किया अभ्यास। जम्मू कश्मीर में शीतलहर के बीच सैलानियों की मौज, पहाड़ों में बर्फबारी के भी आसार, सैर सपाटे का शानदार माहौल।
यू पी के बांदा में विश्व हिंदू महासंघ वी एच पी ने निकाली शोभा यात्रा, बड़ी संख्या में लोग हुए शामिल। शोभा यात्रा के चलते लोगों पर बुलडोजर से की गई पुष्पवर्षा, चर्चा का बना विषय। रायपुर में छत्तीसगढ़ के डिप्टी सी एम विजय शर्मा ने ग्रामीणों से की मुलाकात, कई मुद्दों पर की चर्चा। भुवनेश्वर के मां मंगला बस्ती पहुंचे माइक्रोसॉफ्ट के सह संस्थापक बिल गेट्स, लोगों से की मुलाकात। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री माणिक साहा ने गोमती में की विकास परियोजनाओं का उद्घाटन किया, कहा विकास ही हमारा लक्ष्य। तिरुपति के दरबार में पहुंचे ए आई ए डी एम के के पूर्व नेता वी के शशिकला, विधि विधान से की भगवान बालाजी की पूजा अर्चना। बीकानेर के महाजन में शुरू हुआ सैन्य अभ्यास धर्म गार्जियन, भारतीय सेना और जापान सेल्फ डिफेंस फोर्स ने लिया हिस्सा। दोनों देशों की सेना ने दिखाया अपना शौर्य का प्रदर्शन, जमकर किया अभ्यास। श्रीनगर में युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने की पहल, युवाओं को दी जा रही है कराटे की ट्रेनिंग। रत्नागिरी के दापोली में बीजेपी बूथ स्तरीय कार्यकर्ता महासम्मेलन का आयोजन, गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने भी की शिरकत। त्रिपुरा के राजारबाग को मिली नए प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र की सौगात, मुख्यमंत्री माणिक साहा ने किया उद्घाटन। दिल्ली में पूर्व केंद्रीय मंत्री विजय गोयल ने धोबीघाट क्षेत्र का दौरा किया, लोगों से हुए रूबरू। उज्जैन में महाकाल की दिव्य आरती, बड़ी संख्या में भक्तों ने की शिरकत। मुंबई में हुई लापता लेडीज फिल्म की स्पेशल स्क्रीनिंग, आमिर खान, सनी देओल और काजोल सहित कई बड़े स्टार्स आए नजर। अयोध्या में रामलला के दर्शन के लिए उमड़ा सैलाब, बड़ी संख्या में राम भक्तों ने किए रामलला के दर्शन। तिरुपति के श्री कलाहस्तिक्षेवरे स्वामी मंदिर में रूसी श्रद्धालुओं ने की राहु केतु की पूजा, बड़ी संख्या में रूसी महिलाएं हुए शामिल। मुंबई में रेडियो फॉर चाइल्ड्स अवार्ड दो हज़ार चौबीस का आयोजन, यूनिसेफ इंडिया के राष्ट्रीय राजदूत आयुष्मान खुराना हुए शामिल। यूनिसेफ इंडिया के राष्ट्रीय राजदूत आयुष्मान खुराना ने लोगों को किया सम्मानित, दी बधाई। एम पी के मुरैना में समस्त ब्राह्मण समाज सम्मेलन का आयोजन, राजस्थान के सी एम भजनलाल शर्मा हुए शामिल। दिल्ली में चल रहे भारत टैक्स दो हज़ार चौबीस यशोभूमि में प्रदर्शनी का आयोजन। सौ देशों के प्रतिनिधि बने प्रदर्शनी का हिस्सा, तीन हजार से ज्यादा लोगों ने लगाई प्रदर्शनी।
सभी उत्पादों के लगाए गए अलग अलग स्टॉल्स, कपड़ों से जुड़े छोटे बड़े कारीगर, डिजाइनर, सप्लायर्स और खरीदार बने प्रदर्शनी का हिस्सा। भारत के बड़े बड़े डिजाइनर्स ने भी प्रदर्शनी में लगाए स्टॉल्स, फैशन और फैब्रिक की बेहतरीन क्वालिटी दिखाने की कोशिश। प्रधानमंत्री मोदी ने भारत टेक्स दो हज़ार चौबीस का किया था उद्घाटन, भारत को आत्मनिर्भर बनाने का विजन। दिल्ली में स्टार्टअप महाकुंभ कार्यक्रम का आयोजन, केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने की शिरकत। दिल्ली में केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने जारी किया डाक ticket, India rail women's federation की शताब्दी का समारोह का आयोजन। कोटा को विज्ञान और अंतरिक्ष क्षेत्र में मिली बड़ी सौगात, लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने साइंस सेंटर का किया शिलान्यास, पैंतीस करोड़ की लागत से होगा तैयार। बारामती पहुंची डिप्टी सी एम अजीत पवार की पत्नी सुनेत्रा पवार, ढोल नगाड़ों के साथ हुआ स्वागत, बनाई गई एक सौ पच्चीस किलो की माला। अजमेर के आंगनबाड़ी केंद्र पहुंची डिप्टी सी एम दिया कुमारी, बच्चों से की मुलाकात।